जदयू अब खुद जातीय जनगणना के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर उग्र हमला बोलने की तैयारी में है। मतलब कि जदयू अब खुलकर भारतीय जनता पार्टी के इन नीतियों का विरोध करेगी और पिछले कुछ वक्त से जदयू की तरफ से लगातार इस मामले को लेकर भाजपा पर हमला भी बोला जा रहा है। और मौजूदा समय में भाजपा तथा जदयू के बीच के रिश्ते काफी खराब हो चुके हैं, क्योंकि शराब और जातीय जनगणना पर दोनों एक दूसरे पर हमलावर हैं। उत्तर प्रदेश में जदयू की तरफ से लाख कोशिश की गई कि भारतीय जनता पार्टी उसे अपने गठबंधन के तहत कुछ सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए दे, लेकिन अब तक बात नहीं बन सकी है। अब जदयू की तरफ से योजना बना ली गई है कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को कैसे घेरना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अगर किसी राज्य में भाजपा की सहयोगी जदयू उत्तर प्रदेश में उसका विरोध करेगी और उस पर सवाल उठाएगी तो फिर इसका असर ज्यादा ही नकारात्मक पड़ेगा। लेकिन उत्तर प्रदेश को लेकर कहा जा रहा है कि जदयू अब योजना बना चुकी है और जदयू की तरफ से उत्तर प्रदेश में भाजपा पर कैसे हमला बोला जाएगा इसकी भी पूरी प्लानिंग कर ली गई है। वैसे बिहार में शराब को लेकर भाजपा अपना रंग दिखा चुकी है और जदयू के पास अब मौका भी है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी जदयू उत्तर प्रदेश में इक्यावन सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी में जुट गई है। जदयू की तरफ से दो दिन पहले तक भारतीय जनता पार्टी को एक प्रकार से चेतावनी देते हुए कहा जा रहा था कि जल्द से जल्द उत्तर प्रदेश के अंदर गठबंधन के तहत सीटों को लेकर फैसला हो जाए, वरना जदयू अपना उम्मीदवार उतारने का फैसला ले लेगी। केसी त्यागी की तरफ से कुछ दिन पहले भारतीय जनता पार्टी को दो दिन का अल्टीमेटम दिया गया था और कहा गया था कि अगर दो दिन के अंदर भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर कुछ सकारात्मक जवाब नहीं देती है तो फिर हमारी तरफ से अकेले उम्मीदवार उतारने की तैयारी शुरू कर दी जाएगी। और खबर के मुताबिक जदयू की तरफ से लगभग 22 सीटों पर उम्मीदवार उतारने के लिए भारतीय जनता पार्टी से उन सीटों को मांगा गया था, लेकिन भाजपा की तरफ से जब कोई जवाब नहीं आया तब जदयू की तरफ से अकेले चुनाव लड़ने की योजना बना ली गई। भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में बिहार के किसी भी दल को लेकर अभी तक कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है और अब ऐसा लग रहा है कि शायद ही भारतीय जनता पार्टी उनके बारे में कुछ सोचे या उस पर विचार करे। जदयू की तरफ से विशेष राज्य की दर्जा की मांग के साथ फिर से आंदोलन तेज करने की तैयारी की जा रही है और अगर विशेष राज्य के दर्जे की मांग को लेकर कोई आंदोलन होता है तो सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी पर इसका असर पड़ेगा और इससे भाजपा परेशान होगी। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उत्तर प्रदेश में जदयू के साथ भारतीय जनता पार्टी जो कर रही है उसका बदला जदयू की तरफ से बिहार में लिया जाएगा। बिहार में भाजपा मौजूदा समय में शराब को लेकर भी जदयू पर काफी ज्यादा हमलावर है और इसका भी गुस्सा जदयू के नेताओं में भरा पड़ा है और समय समय पर यह सब कुछ सामने भी आ रहा है। लेकिन उत्तर प्रदेश चुनाव में बात नहीं बनने से अब जदयू की तरफ से बड़े स्तर पर तैयारी की जा रही है। तैयारी ऐसी कि भारतीय जनता पार्टी के नेता परेशान हो जाए और जातीय जनगणना से लेकर विशेष राज्य के दर्जे की मांग, यह सब कुछ उसमें शामिल होगा।
जातीय जनगणना को लेकर पहले भी मुख्यमंत्री Nitish Kumar खुद बोल चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेता सर्वदलीय बैठक से कतरा रहे हैं और उनके इस बयान के बाद राज्य में राजनीति भी बहुत तेज हो गई थी और राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से यह भी कह दिया गया था कि हम समर्थन देंगे, बस आप आगे बढ़िए। हालांकि जदयू को इस बात की उम्मीद थी कि उत्तर प्रदेश में भाजपा कुछ सीट अपने खाते से उसे चुनाव लड़ने के लिए देगी, लेकिन अब तक भाजपा की तरफ से कोई सकारात्मक जवाब नहीं मिला है और माना जा रहा है कि इसी बात से नाराज होकर जदयू की तरफ से यह सब योजना बनाई जा रही है। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो जदयू ने प्रयागराज, बनारस, कानपुर तथा देवरिया जिले की कुछ सीटों पर अपना दावा किया था और भारतीय जनता पार्टी से कहा था कि उन सीटों पर वह अपना उम्मीदवार उतारेगी और भाजपा उनका समर्थन करे। केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह की तरफ से लगातार भाजपा के बड़े नेताओं से मुलाकात की जाती रही, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया और अब जदयू के पास अंत में एक ही रास्ता बचा कि वह भारतीय जनता पार्टी के विरोध में उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर दे या फिर उत्तर प्रदेश का रण छोड़ दे। इतना सब कुछ होने के बावजूद भाजपा की तरफ से किसी प्रकार का कोई सकारात्मक संदेश नहीं दिया गया और ना ही इस मुद्दे पर जदयू के नेताओं से किसी प्रकार की कोई बातचीत हो रही है। बाकी अब जदयू अपनी तरफ से तैयार है, तो देखना होगा कि आने वाले विधान परिषद के चुनाव पर इसका कितना असर पड़ता है। बाकी जदयू की तरफ से कुछ अन्य जानकारी दी जाएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।